Now announcing a comprehensive review of the Income Tax Act 1961. That within six months, we will have the tax code or the Income Tax Act. The purpose is to make the Act concise, lucid, easy to read and understand.
So guys जो हमारा नया income tax law आने वाला है अगले साल the direct tax code bill 2025 guys उसके बारे में आपके पास एक सुनहरा मौका है कि आप अपने रिव्यूज, आप अपने सजेशन दे सकते हो कि आप क्या बदलाव चाहते हो नए income tax law में, यानी कि direct tax code 2025 में। गाइस जैसे कि आपको पता है कि जो हमारा 60 से पैंसठ साल पुराना income tax act रहा है उसको अबॉलिश करके, उसको खत्म करके नया टैक्स लॉ आ रहा है जिसका नाम है the direct tax code bill 2025, जो कि फरवरी 2025 में बजट में प्रेजेंट दोस्तों किया जाएगा और 1 अप्रैल 2025 से ये एप्लीकेबल होने वाला है। तो गाइज इसके लिए अगर आपको पब्लिक को एक यहां पर मौका दिया है सरकार की तरफ से कि आप अपने सजेशन, आप अपने एडवाइस जो है income tax के पोर्टल पर दे सकते हो, तो आज की वीडियो में बताने जा रहा हूं ये सुनहरे मौके के बारे में कैसे आप स्टेप्स फॉलो आपको करने हैं और कैसे आपको अपना सजेशन देना है। दोस्तों हमारी एक ट्रेंडिंग वीडियो आप देख सकते हैं ये वाली, इस पे अभी बहुत सारे लोगों ने कमेंट भी किया है कि सर टैक्स स्ट्रक्चर चेंज होना चाहिए, पॉलिटिकल पार्टीज पे टैक्स लगना चाहिए, सर इंडिविजुअल स्लैब रेट कम होना चाहिए, Salaried क्लास को एग्जेम्प्ट यानी कि टैक्स कम करना चाहिए, पेंशनर को जो है एग्जम्पशन देनी चाहिए टैक्स से। तो मल्टीपल कमेंट्स आए दोस्तों बहुत सारे हमारे पास। तो आपके पास अब सुनहरा मौका है भाई, आप मुझे तो कमेंट कर ही रहे हो साथ में, तो इस वीडियो के माध्यम से आप कमेंट करके भी बताओ और साथ में जो मैं आपको स्टेप्स बताने वाला हूं ना वो स्टेप्स फॉलो करो ताकि income tax डिपार्टमेंट के पास आपकी सारी जानकारी यानी कि आप जो चाहते हैं बदलाव वो हो जाए। तो गाइस वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, आपसे हमेशा एक्सपेक्ट करता हूं कि वीडियो को पूरा देखें और स्किप ना करें। नमस्कार, मैं DeepakBaisla आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों चैनल में तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मुझे मोटिवेट करने के लिए प्लीज एक छोटा सा काम जरूर कर दीजिए कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। नीचे लाल बटन आपको दिखेगा उसे दबाइए ताकि कोई लेटेस्ट वीडियो आए जीएसटी income tax को लेकर तो आपसे मिस ना हो। टेलीग्राम चैनल पर आप हमें जरूर ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो गाइस ये हमारी वो ट्रेंडिंग वीडियो आप देख सकते हैं जिसमें direct tax code को मैंने समझाया है कि बेसिकली direct tax code है क्या। कई लोगों को अभी भी नहीं पता कि भाई direct tax code है क्या और इसमें क्या-क्या नई चीजें आपको देखने को मिलेगी income tax law के मुकाबले। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए मुद्दे की बात करते हैं। तो आपने कहां जाना है, सबसे पहले आपने जाना है income tax की वेबसाइट पर, income tax dot G O V dot in पे दोस्तों आपने जाना है। तो यहां पर आपको डैशबोर्ड पेज पर, होम पेज पर आपको दिखेगा suggestion for revamp of income tax act, यानी कि आप नए जो Income tax Act आने वाला है direct tax code बिल 2025, उसमें अगर आपने कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जाके दे सकते हैं। दोस्तों ये नया फीचर अभी लॉन्च किया है Income tax डिपार्टमेंट ने आप सबके लिए। तो भाई जो लोग कंप्लेन कर रहे थे ना, उनके पास सुनहरा मौका है, अभी जाके रिव्यू दे दो, अभी जाके सजेशन दे दो। करना क्या है, जैसे ही मैंने उस पर क्लिक किया, आपने यहाँ पे अपना नाम डालना है, मैंने यहाँ पे नाम डाल दिया। उसके बाद आपने यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है और उसके बाद ओटीपी जनरेट करना है। तो गाइस हमारा यहाँ पे ओटीपी चला गया है, तो आपने ओटीपी मेंशन करना है और उसके बाद इसको वैलिडेट करना है। तो जैसे ही दोस्तों मैं इसको वैलिडेट करूंगा, अब यहाँ पर आ गया है suggestion for comprehensive review of income tax act. आप सबको पता है कि Income tax के अंदर कितनी कॉम्प्लिकेशन रही है, कुछ ऐसे प्रोविजन है जो लोगों को समझ नहीं आते, बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है दोस्तों, क्योंकि 60 से पैंसठ साल पुराना Income tax लॉ है जिसको अभी तक कोई जिसमें चेंजेस नहीं किए गए थे। आई मीन कुछ ना कुछ नई चीजें आती है तो उसको उसमें ऐड ऑन कर रहे थे, लेकिन अभी जो नया direct tax code आ रहा है उसको सरकार कह रही है हम तो भैया सिंप्लीफाइड वे में लाना चाहते हैं। तो आप ध्यान से पहले ये सुनिए। तो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर दोस्तों ये बोला है कि एक सिंप्लीफाइड वे में हम इसको प्रेजेंट करने वाले हैं, बहुत ही सिंपल होने वाला है इसका स्ट्रक्चर। अब गाइस इसके लिए अब आपको यहाँ पर सजेशन जो देनी है वो कैसे दे सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपने एंटर करना है सेक्शन जिसके अंदर आप अपना रिस्पॉन्स सबमिट करना चाहते हैं। तो सेक्शन आपके पास यहाँ पे सबमिट होना चाहिए। Please enter section number against which you want to submit response. आपको किसी भी सेक्शन से कुछ भी दिक्कत है आप उसको यहाँ पे टाइप कर सकते हो। और अकॉर्डिंगली दोस्तों आप जो है यहाँ पर चार, यहाँ पर आपको कॉलम दिख रहे हैं, चार बॉक्स दिख रहे हैं बेसिकली, जिसमें आप अपना आंसर दे सकते हो। सिंप्लीफिकेशन ऑफ लैंग्वेज की बात, यानी कि उस सेक्शन को लेकर अगर आपने लैंग्वेज सिंप्लीफाई करवानी है। लिटिगेशन रिडक्शन, गवर्नमेंट कहती है कि भाई अगर नया direct tax code आएगा तो जो, जो लिटिगेशन है, जो केसेस चल रहे हैं वो कम हो जाएंगे। कुछ ऐसी प्रोविजन है जिससे बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है उसको हटा सकते हैं। कंप्लायंस रिडक्शन यानी कि कंप्लायंसेस कम हो जाएंगे। तो गाइज इन चारों ऑप्शन में से आपको एक ऑप्शन यहाँ पे डालना है, क्योंकि आप यहाँ पे जब इंफॉर्मेशन पढ़ेंगे, kindly provide feedback for at least one input out of above four type to submit your response. इन चारों में से आपको एक यहाँ पर दोस्तों रिस्पॉन्स करना पड़ेगा। जैसे बीइंग अ प्रोफेशनल हमें क्या दिक्कत आती है, हम लोग को प्रॉब्लम आती है कि सेक्शन 44 एडी अगर हम अप्लाई कर रहे हैं तो क्या सेक्शन 44 ए बी का ऑडिट नहीं होगा, जो टैक्स ऑडिट होता है, या वाइस वर्सा मैं कह सकता हूं। तो यहां पे मैं डाल सकता हूं सेक्शन 44 एडी एंड सेक्शन 44 ए बी। अब उसके बारे में उसकी लैंग्वेज को लेकर क्या कंफ्यूजन आती है दोस्तों, यहां पे मैं अपने जो डिटेल्स है उनको यहां पे मेंशन कर देता हूं। तो ऐसे ही आप लोग भी अगर आपको किसी सेक्शन के रिगार्डिंग कुछ सजेशन देना है तो आप यहां पे जाके उसको दे सकते हैं। सो, जैसे मैंने यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन डाल दी है, अब जैसे इसको मैं सबमिट करता हूँ गाइस, तो यहाँ पर मेरा रिस्पॉन्स जो है सबमिट हो गया है। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दे रहा है, सबमिट अनदर रिस्पॉन्स, यानी कि आप अभी और रिस्पॉन्स भी सबमिट कर, कर सकते हो। चार मौके आपको मिलेंगे, यानी कि अगर एक आदमी जिसको प्रॉब्लम हो रही है कि भैया इतना चेंज होना चाहिए हमारे income tax law के अंदर, ये सारे चेंजेस होने चाहिए, तो भैया आपके पास मौका है, आप कम से कम चार चीजों में बदलाव के लिए डाल सकते हैं सरकार को कि भाई इसके ऊपर निगरानी कर लो, ये चेंज कर दो या ये बदलाव कर दो, तो आपके पास मौके हैं, एक आदमी के पास चार, तो अगर यहाँ पे डाल सकते हो या फिर इसको एग्जिट कर सकते हो। तो मैंने आपको दोस्तों बता दिया प्रैक्टिकल कैसे करना है। सुनहरा मौका गवर्नमेंट ने दे रखा है कि नए टैक्स लॉ के अंदर क्या बदलाव चाहते हो। तो मैं आपसे हमेशा दोस्तों रिक्वेस्ट करता हूं कि मैक्सिमम वीडियो को शेयर करो, क्योंकि क्या पता देखिए अगर आप नहीं कर रहे तो क्या पता कोई और करना चाहता हो, ताकि ये वीडियो मैक्सिमम लोगों तक पहुंच जाए। आई होप दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर कुछ भी क्वेश्चन क्वेरी है तो कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, हमारी टीम आप तक पहुंचकर उसका रिप्लाई जरूर करेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.